सो फाइनली दोस्तों इस साल के आखिरी महीने के पहली तारीख को हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं एंड ये यार पूरा साल बहुत ज़्यादा बुरा गया है। हम लोगों ने कहीं ना कहीं सोचा नहीं था कि 2022 के अंदर इतनी सारी चीज़ें शायद हमें झेलने को मिल जाएंगी। एंड सबसे बड़ा दुख एफटीएक्स वाला, उससे पहले बात करें तो लूना वाला, सेल्सियस, नहीं यानी कितनी सारी लिस्ट है और हो सकता है कि ये चीज़ें कंटिन्यू रहें। लेकिन क्या दिसंबर का महीना कैसा हो सकता है या फिर आने वाले टाइम जो जनवरी है वो कैसा हो सकता है, चलिए थोड़ा सा समझने की कोशिश कर दें, क्योंकि दिसंबर मंथ में बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें लाइनअप में हैं और यहाँ पर जो पहले वाली सिचुएशंस भी हैं वो भी कहीं ना कहीं इंटरेक्ट्स यहाँ पे कर रही हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो एक जो खबर निकल के आ रही है वो आ रही है चाइना की तरफ से। जी हाँ, चाइना के अंदर जो लॉकडाउन्स है कोविड के कारण अभी भी वो यहाँ पे चल रहे हैं और ये बहुत ही ज़्यादा बुरे स्तर पे जाते जा रहे हैं क्योंकि लोगों को अपने घरों में पैक कर दिया जा रहा है। हालांकि वहाँ पे प्रोटेस्ट भी बहुत सारे चल रहे हैं इसके खिलाफ में एंड कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं ये थोड़ी सी बुरी हो रही है। अब देखो, इससे आप सोचोगे कि इससे हमारा क्या या क्रिप्टो पे क्या असर पड़ेगा, तो बेसिकली चाइना के अंदर आज भी बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग होती है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे होती हैं जिसकी वजह से जो ग्लोबल सप्लाई है, जो शॉर्टेज है, वो कहीं ना कहीं इफेक्ट कर सकती है अगर ये सिचुएशन थोड़ी लंबी चलती है। और अभी भी ये सिचुएशन चली रही है तो कहीं ना कहीं हमें ग्लोबल लेवल के ऊपर इसका असर देखने को मिलेगा। कोविड का जब सीन आया था ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर मार्च के आसपास, उसके बाद से भी हमें बहुत सारी शॉर्टेज देखने को मिली और अगर मैन्युफैक्चरिंग कम होगी, ज़्यादा चीज़ें बनेंगी नहीं तो ज़्यादा लोगों तक वो सेल नहीं हो पाएंगी एंड डिमांड्स के अंदर तो आप कह सकते हो कि डिमांड तो हाई रहेगी लेकिन वहाँ पे सप्लाई नहीं हो पाएगी। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं गड़बड़ यहाँ पे कर सकते हो। चाइना का ये जो लॉकडाउन है ये बहुत ज़्यादा असर कर सकता है, तो इसका असर मे भी हमें मिड दिसंबर तक शायद देखने को मिले। और देखो वैसे भी दिसंबर का महीना इतना अच्छा क्रिप्टो के लिए जाएगा नहीं या ज़्यादा नहीं है, पुराना भी अगर बात करें तो यहाँ पर ये चीज़ एक और इफेक्ट यहाँ पे कर सकती है। इवन दैट अगर हम लोग एस एन पी 500 की बात करें तो इसने डेफिनेटली एक क्रैश के बाद से एक अच्छी रिकवरी दिखाई है, लेकिन स्टिल अगर ऐसा कुछ होता है जहाँ पे कि ऐसी सिचुएशंस बनती हैं तो हाँ यहाँ पर थोड़ा सा भी हमें और ज़्यादा डंप देखने को मिल सकता है और चाइना कहीं ना कहीं एक कॉज कर सकता है जो कि मार्केट पर करेगा। और अभी के हिसाब से अगर क्रिप्टो मार्केट की भी बात करें तो बहुत ज़्यादा वो स्टॉक मार्केट से बाकी सबसे रिलेटेड चल रहा है, जो कि ग्लोबल लेवल पे इंडिया का तो देखो मैं तो वो तो ऑल टाइम हाई के ऊपर है, तो उसका पता नहीं यहाँ पे क्या हाल यहाँ पे चलने वाला है। इसी के साथ बात करें तो आ, ये जो लास्ट मंथ होता है ये बेसिकली यूएसए के अंदर taxation का टाइम होता है, जहाँ पे कि इनको 12 महीने, जैसे हम लोग जो taxation भरते हैं वो 1 अप्रैल से स्टार्ट होकर इकतीस मार्च तक चलता है, फिर हम वापस अप्रैल के अंदर भरना स्टार्ट करते हैं। वैसे इनके यहाँ पे 1 जनवरी से नया साल चालू हो जाता है और इकतीस दिसंबर के आसपास तक चलता है, जो कि इनका कोई फाइनेंशियल ईयर के रूटीन में आएगा। तो कहीं ना कहीं दिसंबर इनके लिए एक एंडिंग डेट है जहाँ पे कि इनको taxation को फाइल करना है और taxation फाइल करने के टाइम पे ऑब्वियस सी बात है कि बहुत सारे लोग चीज़ों को सेल करना प्रेफर करेंगे, क्योंकि जो लॉस में भी हैं, जो प्रॉफिट्स में भी हैं, वो कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों को सेटल डाउन करेंगे इस टाइम पे और ये चीज़ें आएंगी। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, दिसंबर मंथ के अंदर हमें क्रिसमस भी देखने को मिलेगा, जो कि वेस्टर्न साइड्स के अगर देशों की बात करें तो वहाँ पे मोस्ट कॉमन एक सेलिब्रेशन का डे, जैसे हम लोग दिवाली मनाते हैं, हम लोग बाकी फेस्टिवल्स मनाते हैं, तो वहाँ पे एक बड़ा फेस्टिवल है।
क्रिसमस, जिसकी वजह से भी मोस्ट प्रॉब्ली ये होता है कि बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स जो हैं वो सेल आउट करके क्रिसमस एंजॉय करने के लिए अपने हाथ में कैश रखें, बहुत सारे हाउस होल्ड रखें, बहुत सारे रिटेलर्स रखें। तो ये दो तीन चीज़ें भी यहाँ पे कहीं ना कहीं लाइन अप हैं। एंड यूएसए की अगर हम बात कर रहे हैं तो यूएसए से यहाँ पे याद आया कि जो consumer price index है उसकी भी बेसिकली रेटिंग्स आने वाली हैं। लास्ट टाइम या लास्ट मंथ की अगर हम लोग बात करते हैं तो 10 नवंबर को जो डेटा रिलीज हुआ था उसमें एक्चुअल में फोरकास्ट 8 का था, प्रीवियस 8.2 था और इस बार 7.7 आया था, जो कि बहुत अच्छा था, जिससे कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट में उछाल नहीं हुआ। तो अगर ये एक्चुअल के अंदर जो रेट्स है वो कम आते हैं, क्योंकि आई थिंक इस बार फोरकास्ट 7.5 के आसपास होगा, अगर उससे कम आता है या फिर 7.7 से कम आता है एटलीस्ट, तो हम ये कह सकते हैं कि हाँ चलो यहाँ पर जो इकोनॉमी है यूएस की वो थोड़ी थोड़ी स्टेबल होने की कोशिश कर रही है। और अगर ये एक्चुअल फिगर्स कम आएंगे, क्योंकि एक टाइम पे 9.1 तक पहुंच गए थे, तो हाँ यहाँ पे कह सकते हैं कि जो इंटरेस्ट रेट है उसको इतना स्पीड से यहाँ पे नहीं ग्रो किया जाएगा। क्योंकि अगर हम लोग फेडरल रिजर्व की भी बात करें तो पिछले टाइम से अगर हम इनके इंटरेस्ट रेट्स की बात कर रहे थे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अच्छे खासे इंटरेस्ट रेट बढ़ाए गए थे 0.75, 0.50 बेसिस। और यहाँ पे अगर देखें तो 3.75 से 4% के आसपास अभी इनका एक इंटरेस्ट रेट यहाँ पे चल रहा है, जो कि 2 नवंबर के आसपास था। 0.75 उसके बाद बढ़ाया गया है, तो ऑलमोस्ट अभी 5 के आसपास होना चाहिए। और अगर हम लोग इस मंथ की बात करें, क्योंकि इस मंथ हो सकता है कि वापस हमें जो डेटा है cpi का वो कम देखने को मिले, तो वहाँ पे हो सकता है कि इंटरेस्ट रेट को बहुत ज़्यादा हाइक ना करके 0.25 या 0.50 बेसिस पे ग्रो किया जा सकता है। और अगर इसकी मीटिंग की बात करें कि कब होने वाला है, तो बेसिकली दिसंबर में 13 या 14 तारीख को ये चीज़ होने वाली है, तो उसके आसपास में मार्केट में थोड़ा हल्ला गुल्ला रह सकता है। थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें, तो मिड ऑफ द जो दिसंबर होगा वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या देखते हैं कि वहाँ पे कितनी वॉल्टिलिटी यहाँ पे होती है। बाकी आपके क्या कमेंट्स हैं आप बता सकते हो कि कितना ज़्यादा जो परसेंटेज है वो यहाँ पे इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, डेफिनेटली आप कमेंट्स में उसको बता सकते हो। cpi data आपके हिसाब से क्या हो सकता है, क्योंकि अभी थोड़ा थोड़ा पटरी पे आने की कोशिश तो लग रही है, 9.1 से 7.7 तक आया है इतना ज़्यादा इंटरेस्ट हाइक करने से, तो ये चीज़ें हुई हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि इंटरेस्ट हाइक होने के बाद जब ये इंटरेस्ट को गिराना वापस स्टार्ट करेंगे ना, इकोनॉमी को फिर से थोड़ा सा रिवाइव करने के लिए, बाकी लोगों को कैश फ्लो देने के लिए, तो उसके बाद एक रिसेशन का खतरा बन जाता है, जो कहीं ना कहीं हमें आने वाले कुछ सालों में यहाँ पे शायद देखने को मिल सकता है। इसी के तौर पर अगर हम bitcoin की बात कर लें, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो अगर मैं मंथली बात करता हूँ bitcoin के बारे में तो इतना ज़्यादा मंथ अच्छे नहीं जा रहे हैं इस साल में। तो खासतौर पर बात करते हैं तो गिने चुने सिर्फ 4 महीने ऐसे थे जब bitcoin ने पॉजिटिव रिटर्न्स दिए, बाकी सभी टाइम उसने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। और इस टाइम को अगर आप कंपेयर करना चाहो तो 2018 से कर सकते हो, जहाँ पे ओनली 3 महीने पॉजिटिव थे। और अगर हम लोग दिसंबर की बात करें तो इसमें सिर्फ 4 महीने पॉजिटिव रहे, बाकी मंथ्स में ऑलमोस्ट ये नेगेटिव ही रहे। तो मुझे नहीं लगता कि दिसंबर मंथ में बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस होंगे, मे बी शायद थोड़ा बहुत ही हमें रिटर्न दे जाए, थोड़ी बहुत चीज़ें हो जाए, बट I don't think कि दिसंबर मंथ और जनवरी के भी आसपास का मंथ थोड़ा बेटर हो सकता है। एंड जैसे हम सब लोग भी प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि जो मार्केट का बॉटम है मे बी नवंबर दिसंबर के आसपास लग सकता है या क्वार्टर वन में लग सकता है, 2023 के। अब देखो वो सारे तो स्पेकुलेशन है, जो भी चीज़ें होंगी वो हमें पता पड़ेंगी ऑन अ चार्ट्स, तो ये आपको थोड़ा वेट करना होगा, देखना पड़ेगा कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। लेकिन इतनी सारी चीज़ें लाइनअप हैं और दिसंबर मंथ थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अगर आप कुछ भी ट्रेड कर रहे हो स्टॉप लॉस लगा के चलो, कुछ भी आपके इन्वेस्टमेंट्स है तो प्रॉपर प्लानिंग करके चलो। और अगर आपको लग रहा है कि यार आपसे बॉटम या सारी चीज़ें मिस ना हो जाए तो डीसी एक मस्त मेथड है, बेस्ट मेथड है जिसको कि आप यहाँ पे इंप्लीमेंट भी कर सकते हो। आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। अगर अभी तक चैनल आपने अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सके। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो कुछ नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.